तो फाइनली हमने जो दस दिन का चैलेंज था वो कम्प्लीट कर दिया है आपका प्यार आपका सपोर्ट आपके सजेशन आपकी फीडबेक ने मुझे बहुत को सिखाया है मैंने इस जर्णे में बहुत को सीखा है तो जी बात करते हैं दस दिनों के जर्णे की व्लोगिंग कर करने का तरीका कैसा होना चाहिए व्लोग की एडिटिंग स्पीड बढ़ गई है बहुत ज्यादा और इनसे भी बढ़कर चीज मैंने सीखी है वह है टाइम मेनेजमेंट के टाइम को कैसे मैंनेज करना चाहिए अगर आप बना भी रहे हो अगर आप कुछ काम भी कर रहे हो और उसके बावजुद आप एडिटिंग के लिए आप टाइम निकालो यह दूसी चीजों में भी बहुत ज्यादा है मुझे इस चैलेंज ने तो मैं इस चैलेंज के लिए एल्गरो को थेंक्यू हैना चाहूंगा वैसे तो बहुत सारे लोगों ने मोटीवर्ट करा है व्ल तेंथ वीडियो भाई को थेंक्यू कहते हैं आपने चैलेंज दिया और इस चैलेंज मैं भी जानता हूं कि मैंने बहुत को सिखा तो उन लोगों ने भी बहुत को सीखा होगा जितने भी लोग के यूटूब पर वक कर रहे हैं तो ग्रो थेंक्यू सो मच यार ऐसा सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपके प्यार का आपके सपोर्ट का थेंक्यू सो मच अब जो मैंने सीखा है वह मेरे अपकमिंग जो व्लोग से उसमें इंप्लिमेंट करूंगा आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे व्लोग देखने को मिलेंगे आपसे वली मैं शॉर्ट व आपसे शिखाया था मैं व्लोग बनाता हूं अभी continuous व्लोग डालाओ बट आपने कुछ नोटीस नहीं करा जो 10 व्लोग था उसके बाद 11 व्लोग आगया था आगया नहीं मतलब मैंने स्टार्टिंग में लिखता हो ना वह आपने नोटीस ही नहीं ना मैंने ध्यान दिया उ सोचा मैं प्रिव्यू करता हूं व्लोग का बट हो जाता है कभी चलो ठीक है इसलिए जो लास वाला व्लोग था वह 16 दो बार आगया था 16 व्लोग 16 व्लोग और जिन लगों को भी कंफूज आने स्टार्टिंग में व्लोग 16 व्लोग 17 ऐसा क्यों लिखता हूं तो वह इसलि पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना शेयर कर देना मिलता हूं मैं आपको नेक्स व्लोग में तिल दन स्टे सीप स्टे हैल्दी खम मागणी